राधे राधे मित्रों, इस वीडियो के माध्यम से हम लोग बात करने वाले हैं कि अंग्रेजी अल्फ़ाबेट के जो K नाम वाले जातक हैं, जैसे किन्हीं का नाम क्रांति होगा, किन्हीं का नाम कमला होगा, तो जो K नाम वाले जातक हैं इनका आने वाला वर्ष यानी कि 2023 इनके लिए कैसा रहेगा, आने वाले वर्ष में इनके जीवन में क्या-क्या परिवर्तन होगा, सवाल बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो वीडियो आपको बड़े ही ध्यान से सुनना होगा। वीडियो के लास्ट में आपके आने वाले वर्ष का अनोखा टोटका है, तो आप वो भी सुने और आजमाएं, तो आपका आने वाला वर्ष बेहतर हो जाएगा और कहीं कोई परेशानी बिल्कुल भी नहीं होगी। तो आइए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। मित्रों, सबसे पहले जानते हैं आपके साल के शुरुआती तीन महीनों के बारे में, यानी कि जनवरी, फरवरी और मार्च। साल का शुरुआती तीन महीना आपके लिए ज़्यादा बेहतर नहीं रहेगा। इन तीन महीनों के दौरान आपको उतार चढ़ाव का सामना कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा। आर्थिक मामलों में आपको सावधान होना होगा। जो आपका फिजूल खर्ची हो, जो आपका व्यर्थ का खर्चा हो, उस पर आपको कंट्रोल करना होगा, क्योंकि आने वाले वर्ष में अगर अपने फिजूल खर्ची पर आप काबू नहीं करते हैं, कंट्रोल नहीं करते हैं, तो आने वाले वर्ष में आपको पैसों के मामलों में परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। लेकिन मित्रों, वर्ष के शुरुआत में आपके घर का जो माहौल होगा, घर का जो वातावरण होगा, वो बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। घर परिवार का माहौल बहुत ज़्यादा शांतिपूर्ण होगा। घर के सभी लोग एकजुट होकर परिवार के सभी काम को करने वाले हैं और इस कारण से घर परिवार में कहीं कोई परेशानी बिल्कुल भी नहीं होगी। आने वाले वर्ष में आपके घर परिवार में कोई मांगलिक कार्य होगा, कोई धार्मिक कार्य होगा और उस काम को करने में आपका जो रोल होगा, आपकी जो सहभागिता होगी, वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा रहने वाली है। वर्ष के शुरुआत में आपको लंबी लंबी यात्राएं करनी पड़ेगी और यात्रा करने से आपको परेशानी का सामना भी करना पड़ सकता है। मित्रों, अगर हम साल के दूसरे और तीसरे तिमाही की बात करें, यानी कि अप्रैल के महीने से लेकर अगर हम सितंबर के महीने तक की बात करें, तो ये छः महीना आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर रहेगा। इस अवधि के दौरान आपकी जो भी महत्वाकांक्षाएं होंगी, आपकी खुद से जो उम्मीद होगी, वो अवश्य पूरी होगी। इन छः महीनों के दौरान आपके आमदनी में बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी होगा। आप जो भी काम करते होंगे उस काम के माध्यम से आपकी तरक्की बहुत ज़्यादा होगी। अगर आप नौकरी करते होंगे तो नौकरी के क्षेत्र में भी आपके उन्नति का योग बहुत ज़्यादा है। इस अवधि के दौरान आपके नौकरी के क्षेत्र में आपके बॉस, आपके सहकर्मी, आपके सीनियर, आपके कर्मचारी, इन सभी का सपोर्ट, इन सभी का समर्थन आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा और इन सभी का भरोसा आपके ऊपर में बहुत ज़्यादा मजबूत होगा और इस कारण से आने वाले वर्ष में आपकी उन्नति कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा होने वाली है।
मित्रों, इस अवधि के दौरान आपको अपने क्रोध पर, अपने गुस्से पर काबू करना चाहिए, क्योंकि हो सकता है तो छोटी-मोटी बातों पर किसी भी इंसान के साथ में आपका नोक-झोंक बहुत ज़्यादा हो जाएगा और ऐसे हालात में आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। मित्रों, इसके बाद है वर्ष का अंतिम 3 महीना यानी कि अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर। तो ये 3 महीना आपके लिए ज़्यादा बेहतर नहीं रहेगा। इस अवधि के दौरान आपको उतार चढ़ाव का सामना बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा। आपका जो पारिवारिक जीवन होगा वो भी कहीं ना कहीं तनावपूर्ण होगा, यानी घर वालों के साथ भी आपका संबंध कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत खराब हो जाएगा। इस अवधि के दौरान किसी इंसान के साथ में आपका नोक-झोंक भी हो सकता है, यानी कि आपका झगड़ा हो सकता है। तो इन बातों पर आपको ध्यान देना चाहिए। इसके बाद जानते हैं आपके उपाय के बारे में। मित्रों, उपाय बहुत ज़्यादा सामान्य है। आने वाले वर्ष में प्रत्येक दिन आपको भगवान विष्णु की पूजा करनी है। अपने पूजा पाठ से भगवान विष्णु को आपको खुश करना है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका जो आने वाला वर्ष है वो बहुत ज़्यादा बेहतर होगा और कहीं कोई परेशानी बिल्कुल भी नहीं होगी। मित्रों, अगर आपके मन में कोई सवाल हो, कोई प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मुझे उम्मीद है सारी बातें क्लियर हो चुकी होगी और अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, साथ में Yt Purushottam को आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो के नीचे में जय शनिदेव आप कमेंट कर दें, वीडियो हर जगह शेयर कर दें। तो हमारी आपकी मुलाकात फिर एक नए वीडियो में होगी। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय बिहार, जय मिथिला।